प्रदेश सरकार के krishi mantri ने कहा कि पूरे प्रदेश में जो दाल है, चाहे अरहर की हो चाहे कुछ और भी हो, वह 100 रुपये किलो ही बिक रही है। इसको लेकर के आम जनता में काफ़ी नाराज़गी है। उनका कहना है कि krishi mantri को ये पता नहीं कि दाल का रेट क्या है, तो ऐसे लोगों को krishi mantri बने रहने का कोई हक नहीं है। और सपा सांसद लालजी वर्मा ने भी कहा है कि लगता है प्रदेश के krishi mantri किसी दूसरे ग्रह पर रहते हैं, उनको दाल का अंदाज़ा नहीं है। आपको जो आम लोगों ने बताया कि जो दाल का रेट है वो आम दुकानों पर करीब 160 से 70 रुपये है। जब आप माल में चले जाएंगे वो पैकेट बंद हो जाएगा तो वो 190 से 210 रुपये किलो अरहर की दाल बिक रही है। कोई भी दाल हो, चाहे चना की हो चाहे मसूर की हो, वह भी दुकानों पर 150 रुपये प्रति किलो से ज़्यादा है। जनता क्या सोच रही है इस पर, किस तरह की महंगाई है, आइए हम बात करते हैं उनसे। क्या नाम है आपका?
प्रेमलता चतुर्वेदी।
krishi mantri ने कहा कि अरहर की दाल 100 रुपये किलो बिक रही है।
अगर इतने बड़े पद पे बैठा हुआ व्यक्ति इस तरह का निंदनीय बयान दे तो बहुत ही शर्म की बात है। उनको अपने पद पे नहीं रहना चाहिए, उनको अपने पद से इस्तीफा दे देना चाहिए।
मतलब उनको जानकारी नहीं है कि दाल का वास्तविक कीमत क्या है। अरहर की दाल क्या रेट बिक रहा है?
हाँ, 150-55 के हिसाब से फुटकर रेट में बिक रहा है। नहीं,
हाँ, कितना है?
200 रुपया है, 200।
200 रुपया अरहर की दाल।
हाँ, अरहर की दाल 200 रुपया किलो है, 210 तक है।
यदि आप माल में जाएंगे 200 से 10 रुपया प्रति किलो मिलेगा।
हाँ, सही बोल रहे हैं आप।
हाँ, और फुटकर में जो है 150 से ऊपर 170 80 नहीं है।
150 तो कहीं है ही नहीं है, नहीं है, कहीं नहीं है 150।
क्या नाम है आपका?
मैं पंकज श्रीवास्तव।
तो क्या कहना चाहेंगे जो krishi mantri ने कहा कि खुलेआम हर जगह 100 रुपये किलो दाल मिले,
अरे मंत्री जी लोग तो वहाँ बैठ के बोल रहे हैं ना, मार्केट में सर्वे करें तब उन्हें पता लगेगा।
उनको महंगाई का अंदाजा नहीं है।
कोई अंदाजा नहीं है। बैठ
आम जनता किस तरह से जीवन यापन कर रही है उनको नहीं पता।
वो उनको क्या पता, वो तो एक केबिन में बैठे हैं, एसी चला के बैठे हैं, उनको और क्या पता।
हाँ, तो क्या गृहस्थी चलाने में कुछ दिक्कत हो रही है, किस तरह की महंगाई?
बहुत ज़्यादा दिक्कत आ रही है, बहुत ज़्यादा दिक्कत आ रही है। हर चीज़ महंगी हो गई है, सब्जियां भी इतनी ज़्यादा महंगी हुई हैं। आलू जो कि मतलब सब्जियों का माना जाता है कि हर घर में आता है, वो भी 45 से 50 के रेट में आ गया है।
कुछ दिन बाद 400 पार करेंगे हर चीज।
प्याज 60 के रेट में आ गया है। फुटकर ये लौकी 80 के हिसाब से, जो कि बहुत ही सस्ती सब्जी माना जाता है। ये सारी चीज़ बहुत किचन में गृहिणियों के लिए तो बहुत ही कष्ट का विषय है।
बहुत मुश्किल है। जैसे आपका कहना है कि 400 रुपया किलो दाल भी हो जाएगी, जो 400 का नारा इन्होंने,
अरे कुछ दिन वो जो 400 का नारा दिया था, हर चीजें 400 पार होगा।
हाँ, 400 रुपया किलो हो जाएगा।
हाँ हाँ, 100 रुपया किलो तो भिंडी चल रहा है महाराज, 130 रुपया किलो इस समय टमाटर चल रहा है।
मतलब लोकसभा में भले ही 400 सीट नहीं पाए, लेकिन सब चीज़ का रेट 400 हो जाएगा।
हाँ, रेट तो 400 से बढ़ाएंगे।
400 पे।
400 पार करेंगे।
क्या नाम है आपका?
400 पार। अभिमन्यु मौर्य, यहाँ पूर्व पार्षद हूँ बिछिया का।
हाँ, क्या कहना चाहेंगे?
हम ये कहना, दाल का रेट जो भी मंत्री जी या कहे हैं 100 रुपये किलो, वो मार्केट में कभी अपने खुद खरीदने जाए तो पता चलेगा कि दाल क्या रेट है। दाल इस समय 170 से 80 रुपये किलो तक जाने वाला है, चल रहा है। सब्जी किसी मार्केट में जाइए, सब्जी आलू 40 से 45 रुपया किलो, प्याज से 40 से 45 रुपया किलो। हरी सब्जी हम लोग खरीदने जाते हैं, भिंडी 100 रुपया किलो, लौकी 60-70 रुपया किलो। महंगाई एकदम चरम सीमा पे है। लोग कहते हैं कि बस कुछ हो नहीं रहा है, मतलब महंगाई एकदम चरम सीमा पे।
जो शासन में बैठे हैं उनको अंदाजा नहीं है क्या महंगाई चल रही, जनता किस तरह से परेशान है किसी को पता नहीं है।
अंदाज़ा नहीं है उनको, कोई अंदाज़ा नहीं। हर घर में आप पता कर सकते हैं कि जनता कितनी परेशान है।
महंगाई बहुत तेजी से बढ़ रही है सर।
क्या नाम है आपका,
वीर बहादुर यादव।
क्या कहना चाहेंगे?
कहना यही चाहेंगे सर, एक मध्यम वर्ग जो हमारा है काफ़ी परेशान है, चाहे हम हुए चाहे हमारे यहाँ जितने भाई और बहनें खड़ी हैं, सब लोग परेशान चल रहे हैं सर। ये देखिए, इस समय दाल 200 रुपये, सब्जी इतनी महंगी, तेल इतना महंगा हो गया है। सर ये बताइए, एक मध्यम वर्ग कैसे कैसे अपना जीवन यापन करे, इतनी महंगाइयाँ।
मंत्री जी का जो बयान है कि 100 रुपये हर जगह खुलेआम दाल बिक रही है, हर जगह दुकानों पर चारों ओर,
ये गलत है। मंत्री जी को कोई आकलन नहीं है इस चीज़ का, नहीं।
उनको जानकारी नहीं है। देखिए, आपका कहना है कि मंत्री जी को यथार्थ की जानकारी नहीं है। क्या नाम है आपका?
सुरेंद्र यादव नाम है मेरा।
हाँ,
मंत्री जी को ज़मीन पे आके कम से कम उनको देखना चाहिए अपने क्षेत्र में, अपने दुकानों पे, मालों में। महंगाई इतनी चरम सीमा पे है कि जिसका अंदाज़ा नहीं। या बच्चे का फीस जमा करे या महंगाई खाए आदमी। बच्चों का फीस भी देखिए चरम सीमा पे है, हर चीज़ एकदम सीमा पार हो गया। 170-80 दाल है, कहीं भी टमाटर किसी भी ठेले वाले किसी भी दुकान पे जाए तो 130 से नीचे टमाटर नहीं है। बैगन का वही रेट है, भिंडी वही रेट। खाए क्या आदमी? मंत्री जी बस यही बता दें कि हम लोग खाएं क्या, किस तरह हम लोग जिंदा रहें, क्या खाएं कि हम लोग जिंदा रहेंगे।
कैसे जिंदा रहे ये मुश्किल हो। क्या नाम है आपका, क्या कहना चाहेंगे?
ध्रुव त्रिपाठी। सर महंगाई तो क्या नाम है सर, इन लोग से सहमत है कि मैं
जैसे गरीबों का खाना दाल रोटी होता था, तो मंत्री जी ने कहा, krishi mantri ने कहा कि 100 रुपये किलो दाल बिक रही है, तो क्या ऐसा है 100 रुपये मिल रहा है कहीं?
जी जी। 100 रुपये में कहीं नहीं है सर दाल, मतलब 190 से लेके 200 210 तक का दाल है सर मार्केट में। और गरीब आदमी तो दाल नहीं खा पाएगा सर। सब्जी भी महंगी है, एक सब्जी भी होता है, सब्जी से भी मतलब आदमी काम चला लेता है, लेकिन उसका भी भरपाई नहीं हो पा रहा है। आदमी क्या मजदूरी पाएगा, क्या मतलब वो आटा चावल दाल, रोजगार का पूरा सिस्टम ही खत्म हो गया। किसी को प्राइवेट सेक्टर की नौकरी करो 10,000 रुपये, पता चला 10,000 में उसका पेट नहीं पल पाएगा।
तो क्या सर चलेगा जो है।
देखिए, आपकी पीड़ा है कि मतलब कहीं रोजगार भी नहीं मिल रहा है, 10,000 की नौकरी में कैसे जीवन चलाएं, और महंगाई तो चरम पे है। चाची, क्या कहना चाहेंगे महंगाई जो चल रही हो,
हाँ, कहना चाह रहे हैं, एक लड़का हमारा अपना बनवा लिया और एक लड़का बनवाने जा रहा है।
महंगाई पे महंगाई बताइए, जो दाल का रेट 100 रुपये किलो मार्केट में कहीं है?
150 का तो 180 रुपया किलो बा।
अच्छा, तो महंगा काफ़ी है।
हाँ, बहुत महंगा बा।
क्या नाम है आपका?
रितेश शर्मा।
क्या कहना चाहेंगे जो महंगाई चल रही है, जो krishi mantri का बयान आया कि हर जगह दाल 100 रुपये है,
महंगाई तो बहुत आगे है इस समय। आदमी का हिम्मत टूट जा रहा है, आदमी मार्केटिंग नहीं कर पा रहा है। जो नॉर्मल है वही आदमी खा पी रहा है, क्या करेगा। महंगाई तो इतना है कि आदमी डिस्टर्ब हो जा रहा है। नॉर्मल, हाँ, नॉर्मल आदमी के लिए तो दिक्कत ही है ना।
जीवन चलाना मुश्किल हो गया। देखिए, आप लोगों का कहना है कि महंगाई चरम पर है, कहीं नौकरी भी नहीं है। यदि कोई 10,000 12,000 की नौकरी कर रहा है तो वह खाना खाए कि बच्चों की फीस भरे या अपना इलाज कराए। मंत्री जी अपने चैम्बर से बाहर निकलें और सड़कों पर निकलें, मोहल्लों में जाएं, दुकानों पर जाएं, तब उनको स्थिति पता चलेगी कि महंगाई कितने चरम पर है। ये स्थिति बेहद खराब है। मंत्री जी को बाहर निकलना पड़ेगा और सच्चाई जाननी पड़ेगी। कैमरामैन मुन्ना के साथ डॉक्टर संजय कुमार मिश्रा, TV9 Gorakhpur.